नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं RCN news. आज हम बात करेंगे अभी की बड़ी खबर के बारे में। अभी की बड़ी खबर क्या है, जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है दैनिक रोजगार समाचार। आज के विभिन्न समाचार पत्रों में आपसे संबंधित कई खबरें छपी हुई हैं जो कि आपके लिए अति महत्वपूर्ण है, इसलिए आप वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप मत करिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर करिएगा, जिससे आपके हित मित्र को जानकारी प्राप्त हो सके। अगर आप चाहते हैं कि प्रतिदिन इसी प्रकार की जानकारी आपको मिलती रहे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें, ऑल पर सेलेक्ट कर दें, जिससे हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच जाए, वीडियो को आप सबसे पहले देख पाएँ। तो आइए पहली खबर के बारे में जान लेते हैं। पहली खबर टेट एग्जाम को लेकर है। इसके संबंध में आपको जानकारी होगी, लेकिन मेरा कुछ और मतलब है। मैं आपको क्या बताना चाहता हूं, अगर आप वीडियो देखेंगे तो आपको जानकारी मिल जाएगी। यहां पर लिखा हुआ है कि बदलेगा टेट एग्जाम का पैटर्न, अब नई शिक्षा नीति के तहत होगी परीक्षा। अब देखिए, जो महत्वपूर्ण बात इसमें लिखी हुई है और इसके संबंध में अगर आपको जानकारी है तब भी आप वीडियो देखिए, क्योंकि मैं आपको समझाने का प्रयास करूंगा और बहुत ही अच्छी बात बताऊंगा। टेट एग्जाम का पैटर्न अब बदलने वाला है। अब इसे नई शिक्षा नीति के तहत कराने की तैयारी चल रही है। National counselling for teacher education ने एक कमेटी बनाई है जो 31 मार्च 2021 से पहले टेट परीक्षा की रूपरेखा तैयार करेगी। नई कमेटी इसमें शामिल होने वाले पाठ्यक्रम के बिंदुओं को चिन्हित करेगी। संस्थान ने इसके लिए सीबीएसई और बिहार सरकार समेत सभी राज्यों के शिक्षा विभाग को एक पत्र लिखा है। अब बदलाव क्या होगा, यहाँ पर पूरी जानकारी दी गई है। बताया गया है कि आपको बता दें कि नई शिक्षा नीति के अंतर्गत टेट में निम्नलिखित बदलाव होंगे। नेगेटिव मार्किंग होगी, हर सेक्शन में पास होना अनिवार्य होगा, टेट बारहवीं कक्षा तक के लिए अनिवार्य, सभी सरकारी व गैर सरकारी संस्थानों के अध्यापकों का टेट पास होना अनिवार्य, नेगेटिव मार्किंग का ratio one upon two, one upon four, यहाँ पर लिखा हुआ है वन अपान फोर यानी कि एक बटा चार। अब मेरा सवाल है, क्या यूपी टेट में लागू होगा? आपके जहन में भी सवाल उठ रहा है, तो मैं आपसे को बताना चाहता हूँ कि केंद्र में जो भी व्यवस्था लागू होगी, क्योंकि केंद्र में बीजेपी है और जिस राज्य में बीजेपी होगी, अगर केंद्र में वह व्यवस्था लागू होगी तो यूपी टेट में यह व्यवस्था लागू होना तय है। मेरा कहने का तात्पर्य है, जो जो इसमें लिखा हुआ है, अगर सी टेट में लागू है तो यूपी टेट में आज नहीं कल लागू होगा, इसको आप नोट कर लेना। इसलिए आप अपनी तैयारी जमकर करें, तैयारी में जरा सी कोताही न बरतें। हर सेक्शन में पास होना अनिवार्य जो लिखा हुआ है, आप बैंक में एग्ज़ाम देने जाते हैं, बैंक की भर्ती परीक्षाओं में अगर आप भाग लेने जाते हैं तो आपको मालूम होगा कि बैंक की जितनी भी परीक्षाएं होती हैं उसमें हर एक सेक्शन में पास होना अनिवार्य होता है। उसका एक क्राइटेरिया होता है कि इतना नंबर आपको लाना है, इससे कम नंबर लाए तो आप फेल हो जाएंगे। तो उसी प्रकार का नियम सी टेट और यूपी टेट में होगा।
अगली खबर है कि उत्तर प्रदेश का बजट 22 को। अगली खबर है कि आर्थिक रूप से कमजोर छात्रों के लिए फ्री कोचिंग 16 से। यहाँ पर पूरी जानकारी दी गई है कि आर्थिक रूप से कमजोर विद्यार्थियों के लिए फ्री में कोचिंग देने के लिए प्रदेश सरकार ने मुख्यमंत्री अभ्युदय योजना शुरू की है। इस योजना के तहत 16 फरवरी 2021 से पढ़ाई शुरू होगी। इसका लाभ पाने के लिए 10 फरवरी से शुरू होने वाले पोर्टल में रजिस्ट्रेशन कराना होगा। योजना का लाभ देने के लिए सोमवार को कमिश्नर आर रमेश कुमार ने गांधी सभागार में बैठक ली है। सवाल है कि इस कोचिंग का तभी लाभ मिल सकता है जब उत्तर प्रदेश में भर्ती आएगी, और भर्ती भी आकर क्या करेगी जब भर्ती समय से पूरी नहीं हो पाएगी। मैं आप सभी को बताना चाहता हूं कि 2020 में समूह गा की एक भी भर्ती नहीं आई है। पीसीएस की भर्ती आई लेकिन उसमें एसडीएम का पद ऐड नहीं है। कहा जा रहा है कि एसडीएम के पद ऐड होंगे, ऐसा बताया जा रहा है कि एसडीएम के पद ऐड होंगे। अब कब ऐड होंगे, होंगे या नहीं, यह भी अभी कंफर्म नहीं है, लेकिन जो जानकारी मुझे है कि तेरह पद ऐड हो सकते हैं प्रारंभिक परीक्षा परिणाम आते आते। तो कोचिंग से पहले नई भर्ती का विज्ञापन जारी होना चाहिए, समय से भर्ती पूरी होनी चाहिए। अगर 2022 की चुनाव के मद्देनजर कार्य किया जा रहा है तो यह गलत है, या प्रतियोगी छात्रों के हक का हनन है और प्रतियोगी छात्रों के साथ घात है। मैं आपसे बताना चाहता हूँ, जो भी फैक्ट है मैं बोल रहा हूँ। अगली खबर है कि आठ मंडलों में प्रायोगिक परीक्षा तेरह से। यहाँ पर पूरी जानकारी दी गई है कि यूपी बोर्ड की हाई स्कूल व इंटरमीडिएट की प्रायोगिक परीक्षा का पहला चरण इसी सप्ताह पूरा हो रहा है। तेरह फरवरी से आठ मंडलों में परीक्षा का दूसरा चरण शुरू होगा। बोर्ड अफसर आठ मंडलों के लिए परीक्षकों की सूची तैयार कर रहे हैं। इसमें भी करीब सात हजार परीक्षक लगाए जा सकते हैं। यह परीक्षा बाईस फरवरी को पूरी होगी। अगली खबर शिक्षक भर्ती को लेकर है। शिक्षक भर्ती के अभ्यर्थियों ने घेरा निदेशालय। यहाँ पर लिखा हुआ है कि बेसिक शिक्षा में उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती के अभ्यर्थियों ने सोमवार को मांगों को लेकर निशातगंज स्थित निदेशालय का घेराव किया। अभ्यर्थियों ने विभाग पर सौतेला व्यवहार करने का आरोप लगाते हुए कहा कि आवेदन के समय त्रुटिवश उनका प्राप्तांक ज़्यादा और पूर्णांक कम हो गया था, उनमें सुधार का अवसर नहीं दिया गया। जबकि कई जिलों में मूल अभिलेखों से मिलान कर अभ्यर्थियों को नए शिक्षकों के पद पर नियुक्ति दे दी गई। अभ्यर्थियों ने बताया वे मांग को लेकर दिसंबर से जनवरी तक लगातार सैंतीस दिन तक प्रदर्शन किया था, लेकिन उसका कुछ भी समाधान नहीं निकला, न उन्हें कोई आश्वासन मिला। आश्वासन एक बार दिया गया तो कोरा कागज सिद्ध हुआ। अधिकारियों ने दस दिन में समस्या का निस्तारण का आश्वासन दिया था, लेकिन अब तक कोई कदम नहीं उठाया गया। अभ्यर्थी दिन भर प्रदर्शन करते रहे, लेकिन कोई भी अधिकारी उनसे वार्ता करने नहीं आया। तो क्या इन अभ्यर्थियों को संशोधन का मौका नहीं मिलेगा, सवाल है। तो सरकार इस पर जल्द से जल्द निर्णय ले, शिक्षा मंत्री इस पर जल्द से जल्द निर्णय लें और इन्हें संशोधन का मौका दिया जाए।
अगली खबर है कि सत्रह मार्च तक तय होगा पंचायतों का आरक्षण, पंचायती राज मंत्री भूपेंद्र सिंह ने दी जानकारी। अगली खबर कि एक मार्च से सुबह नौ बजे से खुलेंगे प्राइमरी स्कूल। अगली खबर एलटी के शिक्षक भर्ती को लेकर है। अर्हता के मसले पर जल्द सुलझ सकता है विवाद। यहाँ पर लिखा हुआ है कि एलटी के शिक्षक भर्ती के तहत हिंदी के चयनित अभ्यर्थियों की अर्हता के मसले पर उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग जल्द कोई निर्णय ले सकता है। अभ्यर्थियों का कहना है कि आवेदन प्रक्रिया के दौरान उनकी शैक्षिक अर्हता पूरी हो गई थी, लेकिन आयोग ने उनकी फाइलें रोक ली है। इस मसले पर सोमवार को अभ्यर्थियों ने आयोग में ज्ञापन दिया, जिसके बाद आयोग के मीडिया प्रभारी ने उन्हें आश्वस्त किया है कि जल्द ही कोई निर्णय लिया जाएगा। अब देखना होगा कि निर्णय कब तक लिया जाता है। फिलहाल अगर सही है, शैक्षिक अर्हता पहले पूरी हो चुकी है आवेदन प्रक्रिया की अंतिम तिथि के पहले, तो आखिरकार इन्हें नियुक्ति क्यों नहीं दिया जा रहा है, इनकी फाइलें क्यों रोकी गई हैं, सवाल है। और इस सवाल का जवाब उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग को देना चाहिए और इसका निस्तारण जल्द से जल्द करना चाहिए। अगली खबर है कि निर्धारित कॉलेज नहीं मिला तो दूसरा विद्यालय आवंटित। बहुत ही महत्वपूर्ण खबर है, यहाँ पर लिखा हुआ है आखिरकार माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड उत्तर प्रदेश ने समायोजन की दिशा में कुछ कदम बढ़ाए हैं। जिन चयनितों के आवंटित कॉलेज में नियुक्ति नहीं मिली है उनकी तादाद 120 से अधिक है। चयन बोर्ड ने उनमें से सिर्फ तेरह अभ्यर्थियों को दूसरा कॉलेज आवंटित किया है। इसमें चयन बोर्ड को जिन जिला विद्यालय शिक्षक ने विकल्प भेजा था उन्हीं पर रहम किया गया है। प्रदेश के एडेड माध्यमिक कॉलेजों में रिक्त पदों की संख्या काफ़ी अधिक है, फिर भी अभ्यर्थियों को नियुक्ति नहीं मिल पा रही है। तो सवाल है कब तक नियुक्ति मिलेगी, यह सवाल सभी के जहन में है। तो आप लोग इंतजार करें, जल्द ही इसका भी समाधान निकाल दिया जाएगा। अगली खबर सिविल सेवा परीक्षा को लेकर है। यहाँ पर लिखा हुआ है कि सिविल सेवा परीक्षा में उम्र में भी छूट पर हो विचार, यह सुप्रीम कोर्ट का कहना है। आप लोगों को मालूम होगा कि उम्र सीमा को लेकर सुप्रीम कोर्ट में मामला विचाराधीन है। सुप्रीम कोर्ट ने यूपीएससी को और केंद्र सरकार को निर्देश भी दिया है। यहाँ पर पूरी जानकारी दी गई। यहाँ पर लिखा हुआ है कि सुप्रीम कोर्ट ने सोमवार को केंद्र सरकार व संघ लोक सेवा आयोग से कहा कि कोविड नाइन्टीन जैसे असाधारण परिस्थिति को देखते हुए क्यों नहीं सिविल सेवा परीक्षा में अधिकतम उम्र में भी छूट दी जानी चाहिए। पिछली सुनवाई के दौरान केंद्र सरकार ने वर्ष 2020 में अंतिम प्रयास करने वाले परीक्षार्थियों को एक और मौका देने पर सहमति जताई है। तो मैं आपसे को बताना चाहता हूं, इससे उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की जितने भी कैंडिडेट हैं उनको भी लाभ मिल सकता है अगर यह फाइनल हो जाता है। मेरा कहने का तात्पर्य है कि अगर संघ लोक सेवा आयोग ने आयु सीमा में छूट दिया और उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग का कहना है कि हम संघ लोक सेवा आयोग की तर्ज पर काम करेंगे, जिस जैसे उसकी भर्ती प्रक्रिया उस आधार पर काम करेंगे, तो आप मान कर चलिए कि आपको भी इसका लाभ मिलेगा। जितने भी पीसीएस कैंडिडेट हैं या आरओ आरओ कैंडिडेट हैं जिनको उम्र में छूट चाहिए, इस बेस पर उम्र में छूट ले सकते हैं। थोड़ी लड़ाई लड़नी पड़ेगी लेकिन सफलता हाथ लगेगी, आप इसको मानकर चलिएगा।
अगली खबर तदस्थ शिक्षकों को लेकर है। आपको मालूम होगा कि 8 फरवरी 2021 को अहम बैठक की गई है। इसमें लिखा हुआ है कि TGT PGT भर्ती 2020 में तदस्थ शिक्षकों को राहत देने पर सोमवार को कोई निर्णय नहीं हो सका। यह जरूर है कि बैठकों का दौर जारी है, जल्द ही फिर बैठक होगी। माना जा रहा है कि उसमें कोई रास्ता निकलेगा। उप मुख्यमंत्री की अगुवाई में बैठक में शिक्षकों की लिखित परीक्षा, भारांक, विनियमितीकरण सहित कई बिंदुओं पर मंथन हुआ है। बैठक में अपर मुख्य सचिव आराधना शुक्ला, निदेशक माध्यमिक शिक्षा विनय कुमार पांडे, विशेष सचिव जयशंकर दुबे, उप शिक्षा निदेशक पीसी यादव, एमएलसी उमेश द्विवेदी सहित अन्य मौजूद थे। मैं आप को बताना चाहता हूं कि दो दिन बाद फिर एक बैठक होने वाली है, तो उस बैठक में क्या होगा यह देखने वाली बात होगी, लेकिन उम्मीद है कि उस बैठक में कुछ ना कुछ निर्णय ले लिया जाएगा। अगली खबर दरोगा भर्ती को लेकर है। दरोगा भर्ती मेडिकल परीक्षा में दो हज़ार आठ सौ सत्तावन सफल। यहाँ पर बताया गया कि कर्मचारी चयन आयोग ने दिल्ली पुलिस व केंद्रीय बलों में दरोगा भर्ती 2018 मेडिकल परीक्षा का परिणाम जारी कर दिया है। इसमें कुल दो हज़ार आठ सौ सत्तावन अभ्यर्थी सफल हुए हैं। इनमें दो हज़ार पाँच सौ निन्यानवे पुरुष व दो सौ अट्ठावन महिला अभ्यर्थी शामिल हैं। पेपर एक व दो उत्तीर्ण अभ्यर्थियों ने बड़ी संख्या में मेडिकल परीक्षा नहीं दी है। अगली खबर है कि मुख्य सेविका के 3616 पदों पर भर्ती का पुराना विज्ञापन रद्द। आपको बता दें, यह विज्ञापन बाल विकास सेवा एवं पुष्टाहार विभाग में आए थे। मुख्य सेविका के 3616 पदों पर भर्ती के लिए दो चरणों में जारी विज्ञापनों को निरस्त कर दिया गया है। साथ ही आवेदन करने वाले अभ्यर्थियों को 60 दिनों में जमा शुल्क वापस देने के निर्देश दिए गए हैं। तो अब देखना होगा कि जमा शुल्क मिलते हैं या नहीं। यहाँ पर बताया गया है कि निदेशक ने बताया कि अब इस संवर्ग के लिए आयु, आरक्षण और चयन की प्रक्रिया बदल गई है। अभ्यर्थियों को समाजशास्त्र, समाज कार्य या गृह विज्ञान, पोषण और बाल विकास के साथ कला वर्ग में किसी एक विषय के साथ स्नातक होना अनिवार्य है। इसके लिए जल्द ही नए सिरे से विज्ञापन जारी किए जाएंगे। पुराने आवेदनकर्ता 4 फरवरी से 60 दिन के भीतर अपना शुल्क वापस ले सकते हैं। तो मैं आपसे बताना चाहता हूं कि विज्ञापन कब तक आएगा, आपके जहन में सवाल है तो अभी आपको 3 से 4 माह तक इंतजार करना पड़ेगा, उसके बाद विज्ञापन आएगा। अब मान करिए जून जुलाई तक विज्ञापन आपको देखने को पुनः मिल सकता है। अगली खबर है सेना भर्ती को लेकर। सेना भर्ती के लिए पहले दिन दौड़ के लिए पहुंचे 1100 युवा। यहाँ पर बताया गया कि भारतीय सेना द्वारा फरीदाबाद के सेक्टर 12 स्टील खेल परिसर में आयोजित की जा रही थी। अब भर्ती के लिए सोमवार को पहले दिन 1100 युवा दौड़ टेस्ट में शामिल हुए। इनमें से 250 युवाओं ने दौड़ टेस्ट पास किया है। इस तरह से प्रतिदिन आने वाले युवाओं के लिए पहले दिन दौड़ और उसके बाद हाइट, वजन व अन्य प्रक्रिया पूरी की जाएंगी। भर्ती प्रक्रिया 25 फरवरी तक पूर्ण हो जाएगी। तो बहुत ही अच्छी बात है, अगर आपने इसमें हिस्सा नहीं लिया है तो आप हिस्सा जरूर लें। अगली खबर है कि सरकार का ट्विटर को 1178 खातों को ब्लॉक, ब्लॉक करने का निर्देश। अब सवाल है ब्लॉक करने का निर्देश क्यों दिया गया है, आपके जहन में सवाल होगा। यहाँ पर लिखा हुआ है कि केंद्र सरकार ने एक नया नोटिस जारी कर ट्विटर को 1178 खातों को ब्लॉक करने का निर्देश दिया है, क्योंकि इस बात की आशंका है कि ये अकाउंट्स या तो खालिस्तान से सहानुभूति रखने वालों के हैं या पाकिस्तान द्वारा समर्पित हैं। सवाल है कि किसान आंदोलन में खालिस्तान और पाकिस्तान क्यों आ रहा है? किसानों की बात की जाए, प्रधानमंत्री वार्ता करें, प्रधानमंत्री आकर किसानों से मिले, प्रधानमंत्री कॉल करें, बैठक करें। जैसे बैठकों का दौर तो जारी था, 11 बैठक हुआ, कोई समाधान नहीं निकला। किसानों की मांग है कि एमएसपी पर गारंटी दे दिया जाए, तो गारंटी देने में क्या हर्ज है। अब कह रहे कि एमएसपी खत्म नहीं होगी, ऐसे कहने से थोड़ा ना होता है। कई बार भर्तियों के लिए आश्वासन मिलता है, कई भर्ती परीक्षाओं के लिए आश्वासन मिलता है, रिजल्ट के लिए आश्वासन मिलता है और आश्वासन कोरा कागज सिद्ध होता है। तो मुंह से कहने से कुछ नहीं होगा। एमएसपी पर गारंटी बनाया जाए, साथ ही साथ कृषि कानून को वापस की जाए अगर किसानों की मांग है। जब किसान नहीं चाहते हैं तो कृषि कानून क्यों, क्यों लागू किया जा रहा है? इस सवाल का जवाब सरकार को खुद देना चाहिए और सरकार को बताना चाहिए कि इस कानून में क्या अच्छाई है, इस कानून से किस प्रकार से किसानों को लाभ होगा। अब भाषण देने से कुछ नहीं होता है, तो सरकार इस पर विचार विमर्श करके किसानों से वार्ता करे, मेरा यही मानना है। अगली खबर है कि आंदोलन खत्म कर कृषि सुधारों को एक मौका दे किसान, ऐसा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का कहना है। मैं आपसे को बताना चाहता हूं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने कहा कि कृषि सुधारों को एक मौका दे किसान। सवाल है कि क्या आंदोलन समाप्त होना चाहिए और आंदोलन कैसे समाप्त होगा, सभी के जहन में सवाल है। तो मैं आप सभी को बताना चाहता हूं कि अगर प्रधानमंत्री जी किसानों से वार्ता कर लें और किसानों की बता दें कि इस कानून में यह या अच्छाई है, इस कानून से भविष्य में यह हो सकता है, लिखित दे दे, एमएसपी पर गारंटी बना दे, तो अभी कृषि कानून को लेकर जो आंदोलन चल रहा है वह समाप्त हो जाएगा। लेकिन न प्रधानमंत्री जी किसानों से वार्ता करेंगे, न एमएसपी पर गारंटी देंगे, तो यह आंदोलन निरंतर चलता रहेगा। आप मानकर चलिए कि अक्टूबर तक यह कृषि कानून वापस हो जाएगा, इसकी पूर्ण उम्मीद है। अगर अभी समाधान नहीं किया गया तो सरकार के लिए भी एक प्रकार से संकट की घड़ी होगी, क्योंकि चुनाव में काफ़ी इसका बुरा प्रभाव देखने को मिलेगा 2022 के साथ साथ केंद्र सरकार के द्वारा जो निर्णय लेने में देरी की जा रही है उसका भी बुरा प्रभाव 2024 के चुनाव में देखने को मिलेगा। तो सरकार को इस पर जल्द से जल्द निर्णय लेना चाहिए। यहाँ पर लिखा हुआ है कि पीएम की एमएसपी वाले बयान पर टिकैत ने कहा वो उलझा रहे हैं। तो आप सभी को मालूम होगा कि प्रधानमंत्री जी जो बात करते हैं वो आपको खुश कर देते हैं, फिलहाल वह भविष्य में होगा या नहीं इसकी कोई गारंटी नहीं होती है।
अगली खबर है कि अब खुलेंगे देश भर में बंद पड़े विश्वविद्यालय और कॉलेज। यहाँ पर लिखा हुआ है कि कोरोना वायरस के घटते प्रभाव को देखते हुए विश्वविद्यालय अनुदान आयोग ने देश भर में बंद पड़े विश्वविद्यालय और कॉलेजों को जरू-, जरूरी सुरक्षा इंतजामों के साथ फिर खोलने के लिए कहा है। हालांकि इन्हें कब से खोलना है इस पर फैसला उन्हें राज्य सरकार और स्थानीय प्रशासन की सहमति के आधार पर करने को कहा है। तो राज्य सरकार जब चाहेगी स्कूल खुलेगा, प्रशासन जब चाहेगा स्कूल खुलेगा। तो इसी प्रकार की अगर आपको जानकारी चाहिए तो आप हमसे जुड़ सकते हैं। मैं आपको इसी प्रकार की जानकारी समय समय पर देता रहता हूँ। जय हिंद, जय भारत दोस्तों, नमस्कार।